चलिए, कल की क्लास में हमने पढ़ा था कि रासो साहित्य की उत्पत्ति कैसे होती है और आदिकालीन साहित्य में रासो साहित्य का क्या स्थान है, कैसे वो महत्वपूर्ण है अपने आप में, और इसके अलावा रासो शब्द की उत्पत्ति के संदर्भ में अलग-अलग विद्वानों के मत जो सामने आते हैं हमारे, उनको कल हमने देखा था, पढ़ा था। आज हम इससे आगे बढ़ रहे हैं और आज हम पढ़ेंगे कि रासो साहित्य का आधार क्या है, क्योंकि कोई भी चीज होती है, कोई भी बात होती है, उसका कोई ना कोई एक आधार होता है, कोई ना कोई, चाहे किसी चीज का वैज्ञानिक आधार होता है, किस, किसी चीज का ऐतिहासिक आधार होता है, किसी का धार्मिक आधार होता है। वैसे ही रासो साहित्य का क्या आधार है, कहाँ से ये परंपरा जुड़ती है, तो सबसे पहले इस पे बात करेंगे। के बाद हम बात करेंगे रासो साहित्य की क्या-क्या विशेषताएं हैं और उसके बाद प्रमुख रासो ग्रंथ कौन-कौन से हैं। इस तरीके से हमारी आज की क्लास होने वाली है। रासो साहित्य आदिकाल का प्रमुख साहित्य है, या कह सकते हैं हम कि आदिकालीन साहित्य की परंपरा में अपने आप में एक विशिष्ट परंपरा है, जो कहाँ से आती है? संस्कृत से आती है। संस्कृत के काव्य ग्रंथों में भी प्रबंधात्मक कृतियों का अपना एक अलग ही महत्व है, और ये प्रबंधात्मकता कहाँ से आती है? Hindi साहित्य में वो संस्कृत के काव्य ग्रंथों से आती है। प्रबंधात्मकता में संस्कृत के काव्य ग्रंथों में भी बहुत सारे ऐसे ग्रंथ हैं, आपने देखे होंगे संस्कृत के कवियों के जो ग्रंथ है, जिसमें इतिवृत्तात्मकता का स्थान दिखाई देता है। इतिवृत्तात्मकता का प्रयोग कवि करते हैं। इतिवृत्तात्मकता का अर्थ क्या हो गया? कहानी प्लस इतिहास। कहानी और इतिहास दोनों का मिश्रण किया जाए तो वो इतिवृत्तात्मकता कहलाती है। इतिहास और कहानी का एक तरीके से सम्मेलन जिस रचना में दिखाई देता है वो रचना इतिवृत्तात्मकता लिए हुए होती है। कहानी का यहाँ सीधा सा अर्थ क्या है? कल्पना से। कल्पना होनी चाहिए, कल्पना के साथ इतिहास का पुट, ये दोनों जब मिलाए जाते हैं तो वो इतिवृत्तात्मक साहित्य कहलाता है, पहली चीज। और ये इतिवृत्तात्मक साहित्य संस्कृत के काव्य ग्रंथों में मिलता है। संस्कृत के बहुत सारे कवियों ने अपने चरित नायकों को, अपने काव्य के प्रमुख नायकों को जो है एक तरीके से ऐतिहासिक आधार देते हुए उसमें कल्पना का मिश्रण किया है। अब हुआ क्या है, संस्कृत की जो ये काव्य परंपरा है जिसमें इतिवृत्तात्मकता का प्रयोग किया गया, यहाँ पर इतिहास अधिक है और कल्पना कम है।
ये चीज ध्यान रखना। यहाँ पर आप मान के चलिए 80% इतिहास है, 20% कवि की कल्पनाएं हैं। रासो साहित्य जो हिंदी साहित्य का आदिकालीन साहित्य है, उसमें ये लगभग लगभग अंत तक जाते जाते उल्टा हो गया। कल्पना का ज्यादा स्थान या ज्यादा महत्व दिया गया कवियों के द्वारा और इतिहास जो है उसमें यदा कदा प्रयोग किया गया। एक तरीके से उसको पूर्णतः एक काव्य कृति बना दिया, कपोल कल्पित कल्पना उसको एक तरीके से साबित कर दिया। तो जो संस्कृत की काव्य परंपरा है वो दिखाई तो देती है, लेकिन वो सारे के सारे रूपक, वो सारे के सारे गुण जो है अपने भीतर नहीं रख पाती है। इस चीज का विशेषकर ध्यान में रखें। आती कहाँ से ये परंपरा? संस्कृत से। रासो साहित्य की परंपरा संस्कृत से आती है। ऐसे बहुत सारे जो है ग्रंथ आपको मिलेंगे। उदाहरण के लिए ऋग्वेद में, शतपथ ब्राह्मण में युद्ध और वीरता संबंधी बहुत सारी सूक्त है। सूक्त का मतलब है छंद है। महाभारत तो पूरी तरीके से एक वीर काव्य ही है। आपने देखा होगा पूरा का पूरा जो महाभारत का काव्य है उसमें युद्ध सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है और युद्ध को ध्यान में रखकर केंद्रस्थ जो चीज है वो युद्ध है, इसके इर्द गिर्द पात्रों की रचना की गई। तो ये संस्कृत का, लौकिक संस्कृत का एक महान ग्रंथ है महाभारत, है ना। रामायण में भी बार बार जो है चरित काव्य को ऊंचा उठाने के लिए, चरित काव्य को स्पष्ट करने के लिए, चरित काव्य की विशेषताएं साबित करने के लिए जो है कवि क्या करता है, बार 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 युद्धों का सहारा लेता है। हाँ, अंत में जाकर के वो राम रावण का वो भीषण युद्ध जो है प्रस्तुत करता है कवि, जिसमें शिव जैसी शक्तियां भी शामिल हो जाती है। शिव और शक्ति भी एक दूसरे के एक दूसरे के जस्ट अपोजिट खड़े हो जाते हैं। आपको पता होगा कि रावण ने जो है शक्ति को प्रसन्न कर लिया था और अपने पक्ष में कर लिया था, और शिव पहले से ही रावण के पक्ष में थे। तो राम विचलित हो जाते हैं युद्ध से और बाद में वो शक्ति की आराधना करते हैं। और आपने पूरी राम की शक्ति पूजा कविता जो है वो पढ़ी होगी निराला की। तो एक तरीके से युद्ध जो है संस्कृत के काव्य में भी एक मुख्य तरीका हुआ करता था अपने चरित्र नायक के चरित्र को स्पष्ट करने के लिए, उसको स्थापित करने के लिए, उसको जन की मनसा में बिठाने के लिए। और ये सूत्र बाद में इस्तेमाल हुआ रासो साहित्य में। रासो साहित्य में राजाओं को चरित नायक बनाया गया। वहां पर संस्कृत की काव्य परंपरा में चरित नायक कौन थे? भगवान ना, ज्यादातर भगवान, या फिर एक तरीके से देखा जाए तो वो लोग जो ज्ञान में ऊंचे थे, एक तरीके से पंडित, उनको चरित नायक बना करके प्रस्तुत किया गया था। आपने ऐसी बहुत सारी कहानियां दादी नानी से सुनी होगी जिसमें एक गरीब ब्राह्मण होता है, लेकिन अंत तक जाते जाते वो अपने बुद्धि कौशल से और अपनी वो वाणी कौशल से वो जो है समूची धरती पर राज करता है। इस तरीके की अनेक अनेक कहानियां जो है जनश्रुतियों में प्रचलित है और काव्य में भी इस्तेमाल हुई है। तो ये परंपरा संस्कृत साहित्य से आती है।
महाभारत, रामायण इत्यादि संस्कृत के ऐसे ग्रंथ हैं जो वीर रसात्मक काव्य हैं, जिसमें वीर रस की जो है पूर्णतः परिपाक दृष्टि देखने को मिलती है कवि की। यहीं से सूत, मगध आदि, या मागध हो गया, मगध ही है ये, मगध आदि राजाओं की प्रशंसा का सूत्रपात हुआ, जो धीरे धीरे चल के सूत एक एक इलाका था वस्तुतः, जहां पर जो है एक तरीके से वे लोग रहते थे जो दलित कह सकते हैं आज की शब्दावली के संदर्भ में, जैसे कर्ण को सूत पुत्र कहा गया है ना, तो ऐसे लोग जो शक्तिशाली तो थे अपने रण कौशल से, लेकिन निचले तबके से संबंध रखते थे समाज के। तो यहीं से ये परंपरा स्टार्ट होती है। लौकिक संस्कृत के अंतिम समय में जो चरित नायक होते थे, वो चरित नायक कवियों ने इस तरीके के इस्तेमाल किए कि वो दलित या फिर पिछड़े इलाके या फिर पिछड़ी जनता का प्रतिनिधित्व करते थे। हाँ, इस तरीके के बहुत सारे चरित्र आपको देखने को मिलेंगे। महाभारत के युद्ध में आपने देखा होगा कर्ण का चरित्र सामने आता है। कर्ण अपने आप में एक राजसी व्यक्तित्व होते हैं, लेकिन उसको एक सूत पुत्र की तरह प्रस्तुत किया जाता है शुरुआत के काव्य में। क्यों प्रस्तुत किया जाता है? क्योंकि लोग जो है उनकी मनसा जो है कवि समझता है अच्छे तरीके से कि कौन सी चीज जो है काव्य के रूप में जनता के भीतर एक लालसा पैदा करेगी पढ़ने के लिए, जानने के लिए कि आगे क्या होगा। जैसे आज के नाटकों में होता ना, एक वो रखा जाता है एक तरीके का कुछ, तो हम क्या बोल सकते हैं, पहले उसको एक्सपोज नहीं करते हैं, फिर उसको धीरे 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 करके उस चरित्र को स्पष्ट करते जाते हैं और अंत में जाकर के वही कहानी निकल के आती जो स्टार्ट होती है। हाँ, इस तरीके से प्रस्तुत किया जाता है। तो महाभारत के भी रचनाकार ने अपने चरित्र नायकों को, अपने चरित्रों को इसी तरीके से गढ़ा है, मढ़ा है और प्रस्तुत किया है। यही परंपरा राजाओं की प्रशंसा के रूप में आगे चलकर सूत्रपात होती है, जिसको इस्तेमाल करते हैं भाट, चारण और ढोली। इनके बारे में कल आपको बताया था। इनके द्वारा प्रस्तुत की जाती है, इस्तेमाल की जाती है, लेकिन लेकिन ये काव्य परंपरा आगे चल करके अपनी अतिरंजिता को जो है प्राप्त कर लेती है। अतिरंजिता का अर्थ क्या है? बढ़ा चढ़ाकर वर्णन करना, अपने चरित काव्य को इतना ज्यादा हाईलाइट करने की कोशिश करना या फिर अपने चरित नायक को इतना ज्यादा मॉडिफाई करने की कोशिश करना कि वो भगवान से भी ऊपर दिखने की, कई बार ऐसा लगता है कि वो भगवान से भी ऊपर है। आधुनिक काल में भी ये परंपरा देखने को मिलती है। कई ऐसे चरित नायक या कई ऐसे काव्य ग्रंथ लिखे गए हैं प्रबंधात्मक कृतियों के रूप में, जिसमें एक साधारण सा मनुष्य जो होता है वो इंद्र की पदवी प्राप्त कर लेता है। उदाहरण के लिए नहुष, ना। तो वो एक साधारण व्यक्ति होते हुए भी इंद्र की पदवी या देवताओं को जो है देवताओं का राजा बनने की कोशिश करता है या बन जाता है काव्य में। तो एक तरीके से वो भी क्या है, अतिरंजिता ही है, इसके अलावा कुछ भी नहीं है। तो ऐसा प्रयोग चारणों ने, भाटों ने और ढोलियों ने किया, अपने चरित नायकों को अतिरंजित रूप में प्रस्तुत करके इन रासो साहित्य की रचनाएं की। और यही वजह है कि रासो साहित्य जो है इतनी आसानी से किसी भी व्यक्ति के दिलो दिमाग में पचता नहीं है। ऐसे लगता है जैसे जो है बेमतलब का वर्णन किया है उसका। कई जगह पर ये चीज एक चुनौती के रूप में, एक परिस्थिति के रूप में देखने को मिलती है रासो साहित्य में। वीर काव्य की दृष्टि से रामायण भी एक तरीके का अतिशयोक्तिपूर्ण युद्ध वर्णन है, जो आप देखते हैं कि राम रावण के बीच इस तरीके का युद्ध हुआ है और जो है वानरों ने पूरे के पूरे राक्षसों के दल के दल को नष्ट कर दिया है, खत्म कर दिया, उनको हरा दिया है। यही परंपरा किरातार्जुनियम में भी वीरोक्ति और दानवीर रस की बहुत अच्छे तरीके से उसमें प्रयोग करते हुए जो है भारवी प्रस्तुत करते हैं। किरात और अर्जुन की आपस में लड़ाई, यानी कि भगवान शिव, किरात कौन है? भगवान शिव। किरात के रूप में भगवान शिव आते हैं। किरात शब्द का अर्थ होता है शिकारी। एक शिकारी के रूप में भगवान शिव और अर्जुन का मुकाबला होता है और बाद में अंत में पता चलता है कि किरात के रूप में भगवान शिव है तो अर्जुन उनसे माफी मांगता है, क्योंकि शिव को अर्जुन जो है अपना गुरु मानता है। एक तरीके से यहाँ पर भी दलितों को या पिछड़े हुए लोगों को चरित नायक बनाता है पहले काव्य काव्य रचनाकार, और उसके बाद अंत में जाकर के उसको एक्सपोज करता है, अंत में जाकर ये क्लियर करता है कि वास्तव में ये ऐसा नहीं, ये इस तरीके से प्रस्तुत करना चाहता था मैं। उत्तर रामचरित में जहां एको रस करुणा और इसका प्रतिपादन होता है, वहीं चंद्रकेतु और लव के वीर रस से भरे वाद विवाद भी प्रस्तुत होते हैं उत्तर रामचरित में। वैणी संहार में भी वीर रस का अद्भुत प्रयोग किया है, सुंदर वर्णन किया है। और इसके अलावा भी संस्कृत के बहुत सारे ग्रंथ हैं, ये तो नाम मात्र के ग्रंथ है जिनका जिनको हम जानते हैं, है ना, जिनको हम आम बोलचाल में जो है उदाहरण के रूप में प्रस्तुत करते हैं। ये तो कुछ एक उदाहरण है ताकि आप कनेक्ट हो सके रासो साहित्य से और रासो साहित्य की परंपरा से। इसके अलावा भी संस्कृत के बहुत ऐसे ग्रंथ हैं जिनको उदाहरण के तौर पर प्रस्तुत किया जा सकता है कि ये रासो साहित्य के पूर्ववर्ती ग्रंथ रहे हैं। क्लियर? तो रासो साहित्य की परंपरा कहाँ से आती है? संस्कृत से आती है। ये आपके दिमाग में क्लियर होना चाहिए। कोई डाउट किसी को यहां तक?
अगर है तो पूछिए।
No sir. No.
ध्यान ये रखना, आपके दिमाग में ये चीज नोट करके रखनी है कि रासो साहित्य की परंपरा का आधार संस्कृत साहित्य है और संस्कृत साहित्य में स्पेशली लौकिक साहित्य ना, वैदिक साहित्य को अगर मान लें तो ऋग्वेद में कुछ सूक्त मिलते हैं सिर्फ और सिर्फ। लौकिक साहित्य में अनेकानेक संस्कृत ग्रंथ ऐसे हैं जिनमें चरित नायकों को उठाने के लिए वीर रसात्मक काव्य शैली का इस्तेमाल किया गया है कवियों के द्वारा, और उस वीर रसात्मक काव्य शैली में वर्णन किया है, इतना ज्यादा अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं है। लेकिन अपभ्रंश के बाद आदिकाल तक पहुंचते पहुंचते ये वर्णन जो है अतिशयोक्तिपूर्ण, अतिरंजिता से जो है परिपूर्ण हो जाता है, जहां पर कवि बढ़ चढ़ के जो है अपने चरित नायक का, अपने काव्य नायक का वर्णन प्रस्तुत करता है। ये एक बड़ा अंतर देखने को मिला है। बाकी एज it is चीजें हैं, प्रबंधात्मकता वही है जो संस्कृत की काव्य परंपरा में दिखाई देती है। अलग अलग छंदों का प्रयोग है ना, अपने ग्रंथ को छंदों की एक छटा बना देना, छंदों का एक अजायब घर बना देना, छंदों का म्यूजियम बना देना, रसों का इस तरीके से क्रियान्वयन किया गया कि एक रस के उत्तरार्ध में दूसरे रस को इस तरीके से प्रस्तुत किया या इस्तेमाल किया गया कि पढ़ने वाला जो है वो भाव विभोर हो जाए। इस तरीके का वर्णन है। आप देख, आपको ये देखकर आश्चर्यचकित हो जाएंगे। मैं आज एक पोस्ट शेयर करूंगा ग्रुप में, संस्कृत की काव्य परंपरा से जुड़ी हुई वो पोस्ट है। उसमें आप देखेंगे कि एक अक्षर को, जैसे मान लीजिए ड, ड एक अक्षर है, इस ड को आधार बनाते हुए किरातार्जुनियम में या कोई और भी कई सारे संस्कृत के ग्रंथ रहे हैं जिनमें पूरे के पूरे चरित नायक को जो है प्रस्तुत कर दिया। सिर्फ एक अक्षर ड का प्रयोग करते हुए कवि ने जो है एक छंद लिखा और उस छंद में अपने चरित नायक की कुछ विशेषताएं प्रस्तुत कर दी। जैसे उदाहरण के लिए डडे डडा है, डड डडा है, इस तरीके के, और इससे शब्द बनते हैं। ऐसा नहीं कि इससे कोई शब्द नहीं निर्मित हो रहा है, शब्द भी बनते हैं। उसका आप डिक्शनरी में अर्थ देखेंगे ना संस्कृत की, तो आपको अर्थ भी मिलेगा कि डड्डे का अर्थ क्या है, डड्डा का अर्थ क्या है। इस तरीके से कवि ने अपनी जो है अद्भुत कवि कवित्व शैली शैली का इस्तेमाल करते हुए, अपनी काव्य प्रतिभा का इस्तेमाल करते हुए जो है वर्णन किया है। लेकिन वो वर्णन इतना ज्यादा अतिशयोक्तिपूर्ण नहीं लगता है जितना कि रासो साहित्य का आदिकाल का जो रासो साहित्य, अपभ्रंश का जो रासो साहित्य, उसका वर्णन ज्यादा अतिशयोक्तिपूर्ण लगता है। इस कारण से कुछ रासो ग्रंथों को तो जो है आधुनिक काल में आकर के जाली साबित कर दिया है, नकली घोषित कर दिया है।